वक्त सबको मिलता है ज़िंदगी बदलने के लिए, पर ज़िंदगी दोबारा नहीं मिलती वक्त बदलने के लिए। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 24 अक्टूबर और देखेंगे आज के सारे Current Affairs, साथ ही हर क्वेश्चन से रिलेटेड काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी आपको बताऊंगा जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों, इसलिए आप इस पूरा वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्तों। लास्ट में क्विज है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। और दोस्तों इस वीडियो की pdf फाइल के लिए आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें online study point सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हूँ, तो उस लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे Current Affairs की वीडियोज़ को आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिए दोस्तों, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको इसी तरह के डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियोज़ मिलती रहे। दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर किया करें, इसे शेयर भी कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र निवेश संवर्धन पुरस्कार किसे मिला है? दोस्तों हाल ही में संयुक्त राष्ट्र निवेश संवर्धन पुरस्कार मिला है इन्वेस्ट इंडिया को। ऑप्शन बी राइट है। आपको बता दें दोस्तों कि केंद्र सरकार की इन्वेस्ट इंडिया पहल ने भारत में नवीनीकरणीय ऊर्जा क्षेत्र में निवेश को बढ़ावा देने के लिए प्रयासों की मान्यता में शीर्ष संयुक्त राष्ट्र निवेश संवर्धन पुरस्कार जीता है, ठीक है, इन्वेस्ट इंडिया ने। देखिए आपको बता दें कि U N C T A D यानी UN convention on trade and development द्वारा आयोजित विश्व निवेश फोरम के उद्घाटन के अवसर पर स्विट्जरलैंड के जेनेवा में इन्वेस्ट इंडिया के जो सीईओ हैं दीपक बागला को आर्मेनियाई राष्ट्रपति आर्मेन सरकिसियन ने पुरस्कार प्रस्तुत किया था, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, इन्वेस्ट इंडिया के सीईओ कौन है वर्तमान में? दीपक बागला। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यहाँ पे दोस्तों बात करें अगर UN convention on trade and development, तो ये बता दें दोस्तों कि निवेश संवर्धन पुरस्कार उपलब्ध एजेंसी और उनकी सरकारों को उपलब्धियों के लिए सम्मानित करता है। और ये कब से दिए जा रहे हैं पुरस्कार? 2002 से प्रतिवर्ष से पुरस्कार दिए जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है दोस्तों। यहाँ पे अगर बात करें मेक इन इंडिया की, तो मेक इन इंडिया बहुत ही महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट है भारत सरकार का। आपको बता दें कि इसका लॉन्च हुआ था पच्चीस, 25 सितंबर 2014 को, ठीक है। Make in India programme Modi ji द्वारा 25 सितंबर 2014 को लॉन्च किया गया था। डेट जरूर याद रखिएगा, हर एग्जाम में पूछ लेता है। आपको बता दें इस प्रोजेक्ट के बारे में, योजना के बारे में, भारत सरकार द्वारा देशी और निवेश विदेशी कंपनियों द्वारा भारत में ही वस्तुओं के निर्माण पर बल देने के लिए बनाया गया था, ठीक है। तो मोदी जी द्वारा लॉन्च किया गया था 25 सितंबर 2014 को, ये आपको याद रखना है। यहाँ पे दोस्तों बात हो रही है संयुक्त राष्ट्र की, तो यूनाइटेड नेशन से रिलेटेड हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। देखिए पहला क्वेश्चन पूछा था संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को, ठीक है, 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। दोस्तों आपको यहाँ पे बता दें प्रतिवर्ष 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है, ठीक, संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस मनाया जाता है 24 अक्टूबर को।
इसके अलावा वर्तमान में सदस्य संख्या कितनी है संयुक्त राष्ट्र संघ की? तो ये है 193 सदस्य हैं, ठीक है। और एक सौ तिरानवा सदस्य जो था दोस्तों वो था दो हज़ार ग्यारह में जुड़ा था दक्षिणी सूडान, ठीक है, दक्षिण सूडान। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में है, ठीक है। और संयुक्त राष्ट्र संघ का यूनाइटेड नेशन का नाम किसने दिया था? तो अमेरिका के जो तत्कालीन राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट द्वारा दिया गया था, ठीक है, ये आपको याद रखना है। संयुक्त राष्ट्र संघ की जो छः ऑफिशियल लैंग्वेज दोस्तों वो है अंग्रेजी, फ्रेंच, चीनी, रूसी, अरबी और स्पेनिश। यहाँ पे बात करें दोस्तों अगर संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रमुख अंग, तो छः प्रमुख अंग है महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, न्यास परिषद और सचिवालय, ठीक है। यहाँ पे आपको बता दें कि याद रखिएगा आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल में जो वर्तमान सदस्य हैं 54 हैं, ठीक है, 54 सदस्य हैं, याद रखिएगा। और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के बारे में बात करें तो इसका भी याद रखिएगा इस न्यायालय में 15 सदस्य होते हैं। इसका हेडक्वार्टर जरूर याद रखिएगा हेग नीदरलैंड में है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? हेग नीदरलैंड में। और वर्तमान में जो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव कौन है? महासचिव वर्तमान में एंटोनियो गुटेरस हैं, ठीक है। तो ये आपको जरूर याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो हाल ही में संयुक्त राष्ट्र निवेश संवर्धन पुरस्कार किसे मिला है? ये मिला है इन्वेस्ट इंडिया को, ठीक है दोस्तों। चलिए, तो ये पहला क्वेश्चन से आपको इतनी सारी जानकारी मिल जाती है। आप लोग नोट जरूर किया करें अपने नोट्स में और साथ ही साथ रिवीजन जरूर किया करें। चलिए, वीडियो यदि दोस्तों अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करके मोटिवेशन जरूर किया करें, मोटिवेट किया करें और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और आप लोग कमेंट भी नहीं करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सत्ताईसवीं I A E A fusion energy conference कहाँ शुरू हुआ है? तो अभी ये क्या है आई ए ई ए? आपको बता दें कि इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, ठीक है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी यानी अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी फ्यूजन एनर्जी कॉन्फ्रेंस कहाँ शुरू हुआ है? तो ये शुरू हुआ है दोस्तों गुजरात गांधीनगर में, ठीक है, ऑप्शन ए गांधीनगर में। आपको बता दें कि गांधीनगर में सत्ताईसवीं फ्यूजन एनर्जी कॉन्फ्रेंस 2018 शुरू हुई है। और आपको बता दें दोस्तों उद्देश्य इसका क्या है, मुख्य भौतिकी और प्रौद्योगिकी के मुद्दों के साथ साथ परमाणु संलयन के उपयोग के लिए ऊर्जा के स्रोत के रूप में प्रत्यक्ष प्रासंगिकता की नवीन अवधारणाओं के बारे में चर्चा के लिए एक मंच प्रदान करना है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी फ्यूजन एनर्जी कॉन्फ्रेंस की श्रृंखला के माध्यम से परमाणु संलयन अनुसंधान और विकास में वैज्ञानिक और तकनीकी पर, परिणामों के आदान प्रदान को बढ़ावा देता है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी की यानी इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी की, तो इसका जो हेडक्वार्टर दोस्तों वो है वियना ऑस्ट्रिया में, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1957 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। और इसमें जो वर्तमान मेंबरशिप है दोस्तों वो है 170 अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी में, ठीक है। तो सत्ताईसवीं आई ए ई ए यानी international atomic energy energy agency fusion energy conference कहाँ शुरू हुआ है? गुजरात के गांधीनगर में। दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है गांधीनगर की, तो बता दें कि गांधीनगर गुजरात की राजधानी कैपिटल है। और आपको बता दें दोस्तों जो गांधीनगर है, जो चंडीगढ़ के वास्तुकार हैं ली कर्बूजियर ने जो तो इस शहर का डिज़ाइन किया था, ठीक है। तो डिज़ाइन करने वाले जो आपको याद रखना है कि गांधीनगर की डिज़ाइन करता कौन है इसके, वो हैं ली कर्बूजियर, जो कि चंडीगढ़ का भी इन्होंने ही डिज़ाइन किया था, ठीक है। और अक्षरधाम मंदिर कहाँ पे है, ये भी है गुजरात गांधीनगर में, ठीक है। और बात करें यहाँ पे गुजरात की, तो गुजरात के जो वर्तमान गवर्नर हैं ओपी कोहली हैं, सीएम है विजय रूपानी बीजेपी से। यहाँ पे विधानसभा की सीटें टोटल 182 गुजरात में, राज्यसभा की सीटें हैं सीटें हैं 11, लोकसभा की 26 सीट्स हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। दोस्तों जो गुजरात की राजधानी है गांधीनगर, उसके अलावा बात करें अगर यहाँ पे अहमदाबाद, अहमदाबाद ये सबसे बड़ा शहर है जो कि साबरमती नदी के किनारे स्थित है और अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर भी कहा जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम पूछा था, भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? अहमदाबाद को, ठीक है, अहमदाबाद को। और साबरमती की बात हो रही है तो साबरमती आश्रम की स्थापना गांधी जी ने की थी 1915 में ही से दांडी यात्रा की शुरुआत की थी। गुजरात से एक दो क्वेश्चन और पूछा जाता है, गिरी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? ये गुजरात में। नल सरोवर अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? गुजरात में, ठीक है। तो ये कुछ फैक्ट आपको दोस्तों ज़रूर याद रखना है। और महात्मा गांधी की स्मृति में इस शहर का नाम गांधीनगर किया गया था, ठीक है। तो सत्ताईसवीं फ्यूजन एनर्जी कॉन्फ्रेंस कहाँ शुरू हुआ है? गांधीनगर में, गुजरात की राजधानी गांधीनगर में, ठीक है दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। ड्रूजबा थ्री संयुक्त सैन्य अभ्यास रूस और किस देश के बीच होगा? दोस्तों ड्रूजबा थ्री संयुक्त सैन्य अभ्यास रूस और पाकिस्तान के मध्य होगा, ठीक है। आपको बता दें संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास ड्रूजबा थर्ड भाग लेने के लिए रूसी सेना का दल पाकिस्तान पहुंचा है। इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस के अनुसार यह द्विपक्षीय प्रशिक्षण सहयोग समझौता के तहत इस्लामाबाद और मॉस्को के बीच तीसरा संयुक्त सैन्य ड्रिल होगा। देखिए आपको बता दें रूस और पाकिस्तान 2016 से मैत्री ड्रिल आयोजित कर रहे हैं। उन्होंने अक्टूबर 2016 में पाकिस्तान में अपना पहला संयुक्त सैन्य अभ्यास आयोजित किया था, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे बात करें अगर रूस की, तो राजधानी है यहाँ की मास्को, और मास्को मास्कोवा नदी किनारे बसा है। रूस की करेंसी है रूसी रूबल। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद, करेंसी है पाकिस्तानी रुपया। पाकिस्तान के वर्तमान प्रधानमंत्री हैं इमरान खान, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। और दोस्तों यहाँ पे अगर रूस की बात करें, रूस आपको पता है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा देश है और जनसंख्या की दृष्टि से बात करें तो चाइना है। रूस के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? रूस के वर्तमान राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, ठीक है। तो ये आपको सारे फैक्ट याद रखना है दोस्तों। चलिए उसके अलावा आप यहाँ पे दोस्तों मैं आपको कुछ और यहाँ पे संयुक्त सैन्य अभ्यास बता देता हूँ जो आपके एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो आप बहुत ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पे अगर बात करें दोस्तों कुछ सैन्य अभ्यास की, तो हरिमऊ शक्ति भारत और मलेशिया के मध्य होता है, द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास है भारत और मलेशिया के मध्य। इंद्र अभ्यास होता है भारत और रूस के तीनों सेनाओं का संयुक्त सैन्य अभ्यास है ये, ठीक है।
अजय वरियर, ये होता है भारत और ब्रिटेन के मध्य, थल सेना के मध्य, अजय वरियर, ठीक है। और बात करें यहाँ पे मैत्री, तो भारत और थाईलैंड के मध्य होता है मैत्री। और यहाँ पे दोस्तों बात करें अल निगाह नामक की, ये संयुक्त सैन्य अभ्यास की, तो होता है भारत और ओमान के मध्य थल सेना अभ्यास है। वरुण, वरुण सैन्य अभ्यास दोस्तों भारत और फ्रांस के नौसेना के मध्य, ठीक है। और मालाबार भारत, अमेरिका और जापान की नौसेनाओं के मध्य होता है ये मालाबार संयुक्त सैन्य अभ्यास। सागर माथा होता है नेपाल और चीन के मध्य। मित्र शक्ति होता है भारत और श्रीलंका के मध्य, ठीक है, मित्र शक्ति। ड्रूजवा थ्री संयुक्त सैन्य अभ्यास रूस और किस देश के बीच होगा? पाकिस्तान। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। चार दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय नृत्य समारोह की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो दोस्तों चार दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय नृत्य समारोह की मेजबानी करेगा ग्वालियर, ऑप्शन बी। आपको बता दें कि भारत के उज्बेकिस्तान के राजदूत फरहोद अर्जीब ने मध्य प्रदेश के ग्वालियर के उद्धव उत्सव नामक एक चार दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय नृत्य समारोह का उद्घाटन किया है। भारत की 25 टीमों के अलावा बुल्गारिया, तुर्की और श्रीलंका से नृत्य दलों ने इसमें भाग लिया है। आपको बता दें कि नृत्य समारोह त्यौहार स्कूलों के ग्रीनवुड समूह द्वारा प्रायोजित किया गया था, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों बात हो रही है ग्वालियर की, तो ग्वालियर से रिलेटेड आपको कुछ फैक्ट बता देता हूँ। मध्य प्रदेश का एक प्रमुख ये शहर है। और यहाँ पे दोस्तों अगर बात करें मध्य प्रदेश की तो राजधानी है भोपाल, वर्तमान गवर्नर आनंदीबेन पटेल और सीएम है शिवराज सिंह चौहान। देखिए तानसेन स्मारक कहाँ स्थित है? ग्वालियर में, ठीक है। ग्वालियर से रिलेटेड फैक्ट, तानसेन स्मारक ग्वालियर में स्थित है, अकबर के नवरत्नों में से एक थे। और यहाँ पे स्थित है रानी लक्ष्मीबाई की भी समाधि स्थित है ग्वालियर में ही, ठीक है। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है। और अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्म कहाँ हुआ था? ग्वालियर में हुआ था, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे मध्य प्रदेश से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछा जाता है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान एमपी में स्थित है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में। और मध्य प्रदेश में वर्तमान में बावन जिले हैं। बावनवा जिला कौन सा बना है एमपी का? निवाड़ी, ठीक है। ये बना टीकमगढ़ जिले से निवाड़ी। एक अक्टूबर दो हज़ार अठारह को किस जिले का गठन हुआ है? तो ये आपको डेट भी याद रखनी है, करंट अफेयर से रिलेटेड पूछा जा सकता है। वर्तमान में बावन जिले हैं एमपी में, बावनवा जिला बना निवाड़ी जिला, टीकमगढ़ तहसील, टीकमगढ़ की एक तहसील थी। तो एक अक्टूबर दो हज़ार अठारह से डेट भी याद रखनी है, ठीक है। चलिए तो ये थे। अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन दोस्तों, विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में बजरंग पूनिया ने कौन सा पदक जीता है? दोस्तों विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में बजरंग पूनिया ने जीत लिया रजत पदक, ठीक है, रजत पदक, ऑप्शन बी। आपको बता दें कि बुडापेस्ट हंगरी में विश्व कुश्ती चैंपियनशिप के पैंसठ किलोग्राम फाइनल में जापान के ताकुटो ओटोगुरु के खिलाफ हारने के बाद पहलवान बजरंग पूनिया रजत पदक जीता है।
और यह विश्व स्तर पर उनका दूसरा पदक है। आपको बता दें कि एक गोल्ड मेडल मैच से पहुँचने वाले केवल चौथे भारतीय हैं। और आपको बता दें कि चौबीस वर्षीय बजरंग पूनिया ने उन्नीस वर्षीय ओटू गुरु द्वारा मात दी गई है। ठीक है, यहाँ पे अगर बात करें तो सुशील कुमार देश के सबसे बड़े पहलवान विश्व प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय हैं, जिन्होंने 2010 में मास्को में 66 किलोग्राम में प्राप्त किया था। ठीक है, तो विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में बजरंग पूनिया ने कौन सा पदक जीता है? ये जीत लिया है रजत पदक। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में सबसे लंबा नदी पुल बनाया जाएगा? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, असम में। ठीक है, असम में सबसे लंबा पुल बनाया जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको बता दें, भारत सरकार ने ब्रह्मपुत्र नदी पर एक नया पुल बनाने की घोषणा की है। ठीक है, यहाँ पे बता दें कि 19.3 किलोमीटर चार लेन वाला पुल 2026-27 तक बनाया जाएगा और यह असम में धुबरी और मेघालय में फुलबारी के बीच होगा। दोस्तों यहाँ पे बता दें कि वर्तमान में भारत का सबसे लंबा नदी पुल है 9.15 किलोमीटर लंबा, असम में ढोला और सदिया के बीच स्थित है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे बात करें असम की तो असम की राजधानी है दिसपुर, गवर्नर है जगदीश मुखी, सीएम है सर्बानंद सोनोवाल बीजेपी से। असम का प्राचीन नाम क्या था? कमरूप था। ठीक है, असम का प्राचीन नाम कमरूप था। और दोस्तों काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? असम में स्थित है। एक सींग वाले गैंडे के लिए बहुत प्रसिद्ध है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, चलिए, तो किस राज्य में सबसे लंबा नदी पुल बनाया जाएगा? असम में बनाया जाएगा। असम से एक और फैक्ट्री पूछा था, कामाख्या मंदिर कहाँ स्थित है? गुवाहाटी में स्थित है। ठीक है, असम में कामाख्या मंदिर। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। लास्ट में मैंने क्वेश्चन पूछा था, बिजली की लागत कम करने के लिए कौन सा देश मानव निर्मित चंद्रमा लॉन्च करने की योजना बना रहा है? ये बना रहा है चीन। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था दोस्तों। दोस्तों अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है दोस्तों। हाल ही में विजय हजारे ट्रॉफी खिताब किस टीम ने जीता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि आपने कल की वीडियो देखी होगी दोस्तों तो आपको आंसर पता होगा, यदि नहीं देखी तो जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। और दोस्तों प्लीज़ वीडियो लाइक जरूर किया करें। आज टारगेट रखते हैं दोस्तों इस वीडियो में टेन थाउजेंड लाइक का, तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करके मोटिवेट करें हमें और हमारा हौसला बढ़ाएं। प्लीज़ कमेंट जरूर करेंगे, आज लगभग दो से तीन हज़ार स्टूडेंट कमेंट करेंगे। ठीक है, यदि आप चाहते हैं कि मैं आप कल से वीडियो इसी तरह कंटिन्यू रखूँ तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करें दोस्तों इस वीडियो को। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों। आप अपना ध्यान रखिए, रिवीजन करते रहिए, पढ़ते रहिए। शुभकामनाओं के साथ जय हिंद, जय भारत।